नमस्कार दोस्तों, फाइनली UPSC ने 2022 का फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर ही दिया और इस बार तो देखो रिजल्ट में Ladkiyo Ney Lath Gaad Diye. जी हां, रैंक आप टॉप रैंक चार देखिए, rank one, rank second, rank three, rank four. Rank one Ishita, rank second Garima, rank three Uma और रैंक फोर स्मृति। चारों के चारों जो टॉप रैंक्स हैं वो लड़कियां। टॉप टेन में छह लड़कियों ने स्थान प्राप्त किया। ये जानते हो इंपॉर्टेंट क्यों है? मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, आजाद भारत के इतिहास में पहली, आजाद भारत के इतिहास में पहली वुमेन कैबिनेट सेक्रेटरी बता पाओगे? नहीं, नहीं बता पाओगे। सोच लो क्यों नहीं बता पाओगे, क्योंकि आज तक कोई महिला कैबिनेट सेक्रेटरी के पद पर पहुंची ही नहीं। कितने राज्य ऐसे हैं जिनकी चीफ सेक्रेटरी महिलाएं हैं। उस लिहाज से देखें रिजल्ट देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वुमेन इंपावरमेंट वाला है। देखो मेहनत दोनों की सेम है, लड़कों की लड़कियों की, स्ट्रगल दोनों का सेम है, लेकिन इस बार रिजल्ट में खास करके टॉप टेन में लड़कियों ने बाजी मारी। और जैसे ही रिजल्ट आया एक ना दौड़ स्टार्ट हो गई, रेस स्टार्ट हो गई, रेस स्टार्ट हो गई रिजल्ट को क्लेम करने की। अलग-अलग कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का दावा स्टार्ट हो गया कि रैंक वन हमारे इंस्टीट्यूट से है, रैंक सेकंड हमारे इंस्टीट्यूट से है। मैं देखो आज उस रेस में नहीं जाने वाला हूं, मैं नहीं बोलने वाला हूं कि रैंक वन, रैंक सेकंड ने हमारे इस इनिशिएटिव को ज्वाइन किया, रैंक फोर ने हमारे इस इनिशिएटिव को ज्वाइन किया। नहीं, मैं उस रेस में आज नहीं जाऊंगा, क्योंकि देखो आज जीत है मेहनत की। इन कैंडिडेट्स ने जो सालों साल मेहनत की, तपस्या की, दिन रात एक कर दिया, इतने सारे जो सेक्रीफाइसेस किए, आज जीत है उन चीजों की, आज जीत है उनके पेशेंस की। देखो बस बात इतनी सी है, जब आप किसी की सफलता का भागीदार बनते हो ना, अभी थोड़ी देर पहले की बात है, मेरी रैंक थ्री से बात हुई, नहीं रैंक फोर से बात हुई स्मृति से नोएडा में, और बात करते करते ना उनका गला भर आया। रैंक फोर देखो किसी की भी आएगी, विश्वास नहीं होगा शुरू में कि हाँ फाइनली इतना बढ़िया रिजल्ट आया है, लेकिन देखो जब बात चल रही थी ना तब इतना अच्छा लगा। आप किसी की सफलता में जुड़ते हो, आपने किसी, आप किसी के भागीदार बने, उसके साथ डेस्टिनेशन, उसको डेस्टिनेशन में पहुंचाने में बहुत अच्छा लगता है। बात सिर्फ इतनी सी है, अदरवाइज देखो मेहनत सारे के सारे कैंडिडेट्स की है, ये तो उनका बड़प्पन होता है, वो किसी ना किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट को थोड़ा क्रेडिट दे देते हैं और बाद में रेस लग जाती है कि हमारे इंस्टीट्यूट से इतने सिलेक्शंस हुए। देखो मैं ना यहां पे उन कैंडिडेट्स को भी बोलना चाहता हूं, अभी रिजल्ट आया, खास करके वो कैंडिडेट्स जिनका फाइनल रिजल्ट में नाम नहीं आ पाया, अभी एक कैंडिडेट थे, उनसे भी मेरी बात हुई, उनका अभी प्री भी है, उन्होंने फॉर्म भर रखा है 28 मई का, लेकिन देखो संभालना मुश्किल होता है। आप इतना करीब आ गए मंजिल के, लेकिन मैं देखो सारे उन लोगों को बोलना चाहता हूं कि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं होती। आपके पास टाइम कम है, प्री दीजिए, आप अपने आप को संभाल के, और ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस टाइम आपने वेस्ट कर दिया और इस बार का अटेम्प्ट भी अच्छे से नहीं दिया। आप अपना बेस्ट दीजिए। और इवन वो लोग जिनका 28 मई को प्री है, देखो आप भी इस मूवमेंट को देखिए किस प्रकार से अगला, ये इस बार इनका समय है, अगला जो साल होगा वो आपका होगा। इवन आज आप डिसाइड कर लीजिए कि 28 मई का जो प्री है इसमें आप अपना बेस्ट दोगे। मैं बोलता हूं कमेंट बॉक्स में, जो हमेशा बोलता हूं, एक स्टेटमेंट, एक लाइन जरूर लिखिएगा, no matter how bad it is I am going to make it. कितना भी मुश्किल हो मैं अचीव करने वाला हूं, मैं इसे हासिल करने वाला हूं। ये लाइन आप जरूर लिखिएगा, no matter how bad it is I am going to make it. एक लाइन है ना, मुहावरा है, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। वेबिनार में मैंने ये बात बोली थी। आप अपना बेस्ट दीजिए और इस बार चिड़िया को खेत नहीं चुगने देना है। लास्ट में आपका जो टाइम है उसे बेस्ट यूटिलाइज कीजिए। प्रेशर, एंजाइटी, नेगेटिव थॉट्स, इन सब का कोई स्थान नहीं है आपकी तैयारी में। जल्दी से आप 28 मई का प्री क्लियर कीजिए और PW OnlyIAS बहुत सारे इनिशिएटिव्स आपके लिए लेकर आएगा, फ्री वाले इनिशिएटिव्स लेकर आएगा। आपकी तैयारी, आपकी मेहनत में PW OnlyIAS भागीदार बनेगा। और इसी चीज से तो खुशी मिलती है यार, इसी चीज से तो खुशी मिलती है कि आप किसी की सफलता में साथ जुड़ते हो। PW OnlyIAS तो आपको पता है बहुत सारे फ्री इनिशिएटिव्स यूट्यूब पे, टेलीग्राम पे, फ्री नोट्स बहुत सारे प्रोवाइड करता रहता है। और इवन देखो वो लोग जो बिगिनर है, जिन्होंने अभी अभी तैयारी स्टार्ट की है, देखो इमारत बनती है ना, एक एक ईंट शुरुआत नींव भरी जाती है, एक एक ईंट लगती है, फिर बहुत बड़ी इमारत बनती है। आप देख लीजिए ये जो कैंडिडेट्स हैं जिनका फाइनल लिस्ट में नाम आया, इन्होंने भी शुरुआत सिर्फ एक ईंट से की थी, एक स्टेप से की थी, और आज उन्होंने अपने परिवार को, अपने समाज को गर्वान्वित महसूस करवाया और वो देश के लिए आने वाले समय में कुछ करेंगे। आपको भी मैं यही बोलना चाहता हूं, मैं यूं नहीं बोलता देखो कोचिंग लीजिए, कोचिंग जरूरी नहीं है इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए, सेल्फ स्टडी से भी आप एग्जाम क्लियर कर सकते हो। बस तीन चीजों का ख्याल रखिएगा, hard work, consistency, self evaluation. लगातार एक साल आप 8 से 10 घंटे इस एग्जाम को देते हो, कंसिस्टेंटली देते हो, ऐसा नहीं बीच में गैप ले आते हो, 2 दिन पढ़ाई की 3 दिन आगे छोड़ दिया, नहीं, लगातार 8 से 10 घंटे आप देते हो, कंसिस्टेंटली देते हो, सेल्फ इवैल्यूएशन आप करते जाते हो, कौन रोकेगा आपको?
कोई नहीं। देखो ये बात सच है, सीट्स लिमिटेड हैं, लेकिन जो टॉप रैंक्स में होते हैं वो लगातार कंसिस्टेंट रहते हुए मेहनत करते हैं। कुछ तो वो अलग करते होंगे, यही वो अलग करते हैं। लगातार आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, लगातार रिवीजन, लगातार लगातार लगातार, तभी तो नाम आता है फाइनल लिस्ट में। समझ गए? तो देखो इस वीडियो में मैं बस इतना ही बोलना चाहूंगा। आज आप डिसाइड कर लीजिए, जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, कि अपना बेस्ट देना है आने वाले समय में, बस बेस्ट मेहनत करनी है, बेस्ट कंसिस्टेंटली रहना है हमेशा। Thank you.